तो हो आज मैं आपको भौत ही टेस्टी किरिंक बताने वाले तो वो आपको भौत ही एल्प करेंगे आपको एनेड़िक तो इसके लिए सबसे पहले मेरी रेसिपी है बटर मिल्क तो आपको प्लेन बटर मिल लेना है मार्किट से चाए अमूल निया प्लेन और पूदियया पत्ते भी ले सकते हैं तो इसमें मैंने एक चमच पूरी सेंदा नमक डाल दिया और फिर उसमें आपको ये पूरा आदा लिटर छाज डालनी है तो आप इसमें आप छाज डाल दीजे तो ये आपका बटर मिल्क त्यार हो गया अब इसमें एक बहुत ही टेस्टी टुइस्ट है कि आपको इसमें बस एक चमच के करीब हरी चटनी लेनी है और वो इसमें आप मिला दीजिए और ये इतनी सुपर्ब ड्रिंक आपकी त्यार हो चुकी है बहुत ही ज्यादा टेस्टी ये पी के तो बिल्कुल मतलब आपको आनंद आ जाएगा ये आपका चाज बहुत ही ही तियार हो चुका है इसमें अब बरफ भी डाल सकते हैं और ये लजीज है बहुत ही ज्यादा टेस्टी है दूसरी मेरी रेसीपी निम्बू पानी लेकिन इसमें भी ट्विस्ट बहुत ही टेस्टी वाला तो ये निम्बू पानी आपको बनाने सेंदे नमक में तो सबसे पहले आप इसमें वही वन स्पून आप सेंदा नमक डाल दीजिए और फिर आपको इसमें डालना है बिल्कुल चिल्ड वॉटर इसमें पूरा निम्बू डालने और मैं सच बता रहा हूं यह रैसेपी आपके लाइफ सेविंग का काम करेंगी बहुत ही टेस्टी हैं और आपको बिल्कुल रिफ्रेश कर देती हैं तो आप इसको आप मिला लीजिए और इसमें ध्यान रखिए आपको यह सिर्फ सॉल्टी बनाना है इसमें स्टीविया डालने की कोई जूरत है नहीं अगर आपको मिठा लेना है तो आप डाल सकते हैं अब इसमें इस पानी में आपकी मर्जी है आप चटनी भी डाल सकते हैं नहीं तो आप यह धनिये के पत्ते हैं पूदीने के पत्ते हैं वह भी डाल सकते हैं यह भी बहुत माइंड ब्लोइंग लगते हैं ये भी सूपर मरलब धनिये का इसमें ऐसा धनिया और पुदीने का ऐसा टेस्ट बैठ जाता है इस निम्बू पानी में आप पूछे ही मत और आइस चाहिए तो और आइस जाल दो फ्रेंड्स ये मेरी दो खास लाइफ सेविंग ड्रिंक्स हैं बहुत ही मज़ा जाता है मतलब में को तो जन्नत महसूस हो जाती इतना ज्यादा मज़ाता है ये धनिया और पुदीने वाला निम्बू पानी भी के और ये चटनी वाली बटर मिल्क लेगे तो ऐसी ऐसी रेसिपी जानने के लिए प्लीज आप भी लाइफ के मज़े लें